हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में जो क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ये क्वेश्चन क्लास टेंथ की मैथ से एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट है। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे बोला गया है कि represent in the form of quadratic equation, मतलब इसको सिर्फ Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में बनाना है, इसके रूट या आंसर फाइंड नहीं करना है। ठीक है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे बोला गया है the product of two consecutive positive integers is 306, we need to find out the integers. यहाँ पर देखो इन्होंने कहा है कि दो पॉजिटिव इंटीजर आपको लेना है, उनको मल्टीप्लाई करना है और उनके मल्टीप्लाई करने पे जो आंसर आएगा वो 306 आएगा। ठीक है, सबसे पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स क्या होते हैं। तो देखो जो पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स होते हैं वो होते हैं, जैसे कि मान लो आपने ले लिया x, फिर इधर हो गया x प्लस वन, फिर आपने ले लिया x प्लस टू, फिर आपने ले लिया x प्लस थ्री। तो इनको जो है आगे हम इनफाइनाइट तक राइट कर सकते हैं, यानी कि आगे हम बढ़ा सकते हैं। अब देखो हम इनको ऐसे भी लिख सकते हैं x minus one, x minus two, लेकिन ये सब नेगेटिव नंबर्स हैं। ठीक है, क्या है ये सब नेगेटिव नंबर्स हैं। तो नेगेटिव हमसे क्वेश्चन में नहीं बोला, हमसे क्वेश्चन में बोला पॉजिटिव नंबर। तो आप देखो चाहे इन दोनों को ले लो या फिर इन दोनों को ले लो, किसी भी दो को ले लो। मैं यहाँ पर इसको ले रहा हूँ क्योंकि इससे हमारा कैलकुलेशन और इजी हो जाएगा। ठीक है, ये आपके नेगेटिव होते हैं इसलिए ये पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर में नहीं आते, ये इधर वाले होंगे पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स। ठीक है, क्या होंगे? पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स। तो जब आपको ये चीज पता होगी तब आप सॉल्यूशन इजीली कर पाओगे। आप इसको राइट डाउन कर लेना वीडियो को पॉज करके। Solution, let two positive consecutive integers are x and x plus 1, then their product। अब देखो यहाँ पर इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, x into x plus one is equal to three hundred six। ठीक है, अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कराएंगे तो x into x x square plus x one जा x is equal to three hundred six। अब इसको इधर लेकर आएंगे तो माइनस हो जाएगा x square plus x minus three hundred six और इसके प्लेस पर हो जाएगा जीरो। तो ये हमारा क्या बनेगा, Quadratic इक्वेशन बनेगा। यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। इसका रूट नहीं फाइंड करना है। क्वेश्चन में आप ध्यान से पढ़िए तो उसमें लिखा है represent in the form of quadratic equation. तो ये हमारा Quadratic इक्वेशन के फॉर्म में आ गया, पावर टू है, तो यही हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का।
तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हैं या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।